जनपद में शासन के निर्दीश पर लगाये गए 83 घंती के लॉकडाउन का असर देखने को मिला इस जोरान सभी दुकाने बंद रही सडकों पर आवागमन भी बंद रहा सिर्फ आवश्चक सेवाओं से जुड़े लोग ही सडकों पर दिखाए दिये जिसके संबंद में एडियम सिटी राकेश कुमा सिर्वासों ने बताया कि शासन के निर्दीश पर जनपद में शुक्रवार की साम 8 बजे से मंगलवार की सुभा 7 बजे तक 3 दिवस से लॉकडाउन लगाये गया है उन्होंने बताया कि सभी लोग लागडाउन का पालन कर रहे हैं तथा बहुत और शक्ता पर ही घर से बाहर निकल रहे हैं उन्होंने कहा कि लागडाउन के पालन करवाने के लिए महानगर के विभिन ने चौराहों पर बैरिकेटिंग की गई है तता उन बैरियर पर पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है जिससे कि लागडाउन का पालन हो सके उन्होंने कहा कि लागडाउन में नागरिकों का भरपूर सहयोग मिला है A.D.M.C.G. ने नागरिकों से अपील करते वे कहा कि बहुत और शक्ता पर ही मास्क लगा कर घर से बाहर निकले जरूरी ना हो तो घर से बाहर ना निकले उन्होंने कहा कि प्रशासन का सहीयोकर कोरोना की चेन को तोड़ने में मदद करें इस संबंध में गुरखपुर्णी उससे बात करते वे एडियम सिटी राकेश कुमार सिरवास्तों ने कहा शाषन के निर्देश के करम में सुक्रवार की साम से सेटरडे सन और संडे और मंडे लोगडाउन गुशित किया गया है वो गुरखपुर में उसको कमप्लाई किया जा रहा है और इसके अलावा चेन ब्रेक करने के लिए लोगों को समझाया जा रहा है कि आप जब लॉकडाउन ना भी रहे तब उस दौरान भी दोगच की दूरी और माश्क को लगा कर ही घर से किसी विशेशकार के लिए ही आएं अन्था अपने घर पर ही रहें कम से कम कॉंटेक्ट हो जिससे की संक्रमा पर रोक लगाई जा सके हाँ पुलिस कर्मिया अभी एलक्षन में गय हुए थे आज सुबा कल साम से आ गए हैं आज सुबा से सारे पुलिस ऑफिसर्स जूटी पर आगए जनता का पूर्ण सायोग है गोरकपुर की जनता बहुत शमसदार है और उसने अपने धैर का पर्चे दिया है मैं उनको बर्दै से बधाई देता हूँ और यही सैयम थोड़े दिन और मेंटेन कर लें तो हम लोग करोना को हराने में सफल रहेंगी नागरिकों से यही अपील है कि अपने घरों से मंगलवार से लेके शुक्रवार तक कम से कम निकले अपने को स्वल्फ रिस्टेंड करें और भीर भाल इराके में ना जाएं कंट्रोल करें अपने घूमने टहलने को तो हम लोग इस चेन को ब्रेक कर पाएंगे और आस्तानी से इस करोनवार इसको हरापाई